हेलो रादे रादे वेल्कम डेक तो माई चैनल क्या सब आप सब लोग आज मैं अपने चैनल पर आपके सामें नायका हॉल लेके आई हूँ और मैं अपने अधर वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दोगी तो प्लीज उन्हें जरूर से चैक करिएगा तो चैनल मैंने नायका चैनल के पेले और प्लेस किया था और जिसमें मुझे अप्टू 30-40% आउफ मिला है तो यह इस तरीके से कुछ एक बॉक्स मुझे रिसीव हुआ है आप देख सकते हैं यह नायका का इता बड़ा वॉक्स है और मैंने इसमें ज्यादा मेकप अगएरा के प्रोडेक्स नहीं मगाए हैं मैंने इसमें केवल कुछ एसेंसियल्स ही मगाए हैं जैसे जो डेली उसकी हैं और वह मैं आपको बता देती मुझे 30% ओप महीं मिले हैं तो चलिए इस इस वोक्स को हम इस तरीके से से ओप्ली करेंगे तो देखेंगे वे सब्सक्राइब तो हैं और इस तरीके से हमको मझे को रिसीव हूँ और ईस समय से अड में बता रहता है कि इसमें यह बीन चैस्लीटेर्श चेन फरेस्स控व मही और मैं आपको दिखा दूगी कि जो भी मैंने केवल एसेंशियल ही मगाई हैं जो कि डेली यूज के लिए हैं और इस लोगडाउन में धर बैटे हैं जो भी मगा सकते हैं और इसमें भी 30 और 40% आफ मिल जाए तो इससे वेटर तो कुछ हो ही नहीं सकता है तो इसमें मैंने ट् अब मैं इसमें इनेक्स्ट प्रोडेक्ट देखूंगी मैंने इसमें कई तरीकें के सैंपू भी मगाए हैं और ये वाली रेप कोल के देखेंगी हम तो इसमें मैने यह ड़ शैंपू मगाया है और यह ड़ शैंपू नरिशिंग situation कु है और हल्दी विच्योल 500 फार ग्रॉइंग एर यह ग्रोइंग यह के लिए है और बैर्ट है और नेख्ट है। बीढ रेंज में हैं और जिनको मैं आपको बता देती हूँ एक Biontik का Bion Papaya Revitalizing 10 removal Scrub है एक Biontik का Bion Papaya Visually Ageless Scrub Boss है यह Scrub प्लस Face Boss दोनों ही है तो यह दोनों मैंने मगाए हैं यह दोनों ही मुझे 30% off में मिले हैं नायका से तो next product मैं आपको दिखा देतीं next product मैंने क्या मगाया है इसको मैने ऑपिन कर लिया है और यह वैसलीन का वैसलीन का मॉस्तराइजर इंटेंसिव के एपलीज गाय जाइसा थोड़ी आउज में प्राब्लम में तो इसे अग्डोर करियेगा पूरी बॉड़ी पक ये छेकंडा हो जाती है, हमारी पूरी बॉरसियी पडूरी पर जितों हिजार सब को एक दूम हीड़ियट कर देता है, विकलोत प्रोन है нач for आपके फेस्टाइं वोगा जाते हैं इसके प्रोडेक्त तो नेक्स्ट मैंने मगाया है वायो टिक के ये दो फेस्टाइस मगाया है वह दॉनरा जो आब ही मैंने थोड़ी दे पहले दिखाए थे वह दोनर फेस क्रफ थे यह दूना फेश वोस है और मैं आपको बता रेती hoon कोई भी skin वाले, oily, normal, dry, combination कोई भी skin वाले इन bio-tech के प्रोडेक्टों को किसी भी तरीके से इस्तमाल कर सकता है और कोई भी तरीके का हम हमारी skin पर नहीं होगा अब next product जो मैंने मगाये है मगाया है Next product मैंने मगाया है हमालिया की revitalizing night cream जो कि मैं डेली स्तमाल करती हूँ और तो मैं यह सजेशन में देना चाहती हूँ कि आप कोई भी मॉस्ट्राजल लगाओ या ना लगाओ डेक्रीम लगाओ ना लगाओ लेकन एक नाइट क्रीम जरूर लगानी चाहिए चाहिए चिसले का हमारी इसके अच्छी तरह से रिपैर और इसका सेपरेड रिव्यू मैंने अपने चैनल पर भी दिया है आप उसको मैं लिंक डिस्क्रिप्सिन बॉक्स में दे दूगी आप उनकी जरूर देख लीजिएगा यह हमालिया रिवाइट लाइजिंग नाइट क्रीम है और यह भी मुझे अप टू थर्टी इसका पर मुझे कोई भी डिसकाउंट नहीं मिला है क्योंकि 150 भी हमारी बजट में आजाता है तो यह 150 का है अब मैं नेक्स्ट लेवान सीरम बिना अपने हैर को मैंनेज करना तो पहुचा था डिफिकल्ट काम है तो एक सीजम तो चाहिए होता है और यह में लेवान सीरम इ जितने भी होते हैं उन सब को स्मूथ कर देता है और इस तरीके से भी आप अपने हैर को मैंनेज करना चाहते हो यह स्टाइल देना चाहते हो दे दीचिए और बस इसे आपके हैर बहुत ज्यादा अचाइन करेंगे गिलो करेंगे तो यह मेरा नायका होलतार एका से जो भी कि आपको दिखा दी है और आप में एक बार और पर से दिखा देना चाहते हूं यह नायका वाल में मैं इतना सारा सामान मगाया है जो कि मुझे अप्टू 30-40 परसेंट आप में मिला है और आप ठस्मी गाइज आप मैं आपको मता सकती हूं कि नायका से मैंने बहुत बार पॉणसर वीडियो नहीं है कि नायका वाला उने मुझे इसके लिए पैसे दिये हूं मैं जैनुवन अपना रिव्यू दे रही हूं कि नायका से जो भी प्रोडेक्ट आता है वो एकदम और आता है और सेफ आता है और सेख़व आता है तो अगर वीडियो थोड़ा सब यू जढआ आता है और सक्क्राइबन धरी और वाजा है रादि रादि रादि